अब भोले बाबा कहते हैं कि देवी क्या बात है आप किस बात पर नाराज है माता ने कहा पहले तो ये बताईए कि आप मुझसे प्रेम करते हैं कि नहीं भोले बाबा ने कहा ये कोई पूछने की बात है कि अरे बहुत प्रेम करते हैं हम सबसे जढ्यदा प्रेम ही आपसे करते हुआ तो माताने आणे का फिर यह अमर कथा क्या भोले वावा ने सोचा ये किसने बता दिया नेत्र बन करकर देखते है तो पूरा दृष्श वी सामने आजाता है पोले बाबा कहते हैं despite ब्रह्मन देवता आते हैं और अपना कुछ ना कुछ काम कर कर जाते हैं तो माराज भूले बाबा ने कहा कि अरे ठीक है अभी तक नहीं सुनाई तो अब सुना देंगे माता ने का अब तो सुनानी ही पड़ेगी पर अभी तक क्यों नहीं सुनाई है अरे आपने मुझे कितनी कताएं सुनाई है भोले बाबा ने कहा देखिए मैं आपको सुना देता लेकिन महिलाओं में एक बड़ी बुरी आदत होती है देखिए मैं नहीं कह रही है भोले बाबा कह रहे है मैं खुद महिला हूँ है क्यों कहूंगी पर भोले बाबा ने कहा है तो वो बात बतानी पड़ेगी तो वो कहते हैं कि महिलाओं में एक बड़ी बुरी आदत होती है बोले कौन सी आदत है बोले आप कोई बात छिपा कर नहीं रख सकते। जहाँ 4-5 महिलाईं मिली नहीं के सारी बाते बाहर। और ये कता सबको नहीं सुना सकते हैं। ये बहुत गोपनीय कता है। आप नाम से समझ सकते हैं किस कता को सुनने के बाद क्या होगा। नाम क्या है। अमर कथा यानि सुनने वाला अमर हो जाएगा तो भूले बाबा ने का ये थोड़ी सब को सुना सकते हैं माता ने कहा मैं किसी से नहीं कहूं गए आप मुझे ये कथा सुनाएं भूले बाबा ने का ठीक है तो केलाश परवत के उची शिला पर जाकर बैठते हैं कल्ब तरू सवरिक्ष के नीचे भूले बाबा बैठे है माता थोड़ी नीचे कथा सुनने के लिए अब कथा आरंब करने से पहले बौले बाबा ने पहली है थाली बजाए oke अ इतनी नहीं पहली ताली बजाएं तो पहली ताली बजाते ही जितने जीव जन्तु थे कैलाश परवत पर वो सब कैलाश परवत छोड़कर चले हैं यही ताली का महत्व होता है आप किसी कता सत्संग में जाते हैं तो कोई महराज जी जो कता कर रहे हुए या गायक कलाकार बजन गा रहे हैं वो आपसे ताली बजाने को बहुत कहते हैं तो कई लोग बड़े जुझला उठते हैं क्या बार बार ताली ताली बजा रहे हैं तो ताली सिर्फ इसलिए नहीं बजाने को कहा जाता कि दिखने में अच्छा लगता है और आवाज अच्छी आती है ताली के बहुत महत्व हैं महाराजा अब देखिए स्वास्थ के लिए क्या-क्या महत्व है ये तो आपको स्वामी शीराम देवा बजी बताते ही रहते के ताली बजाने के क्या-क्या महत्व है बाकी सत्संग में क्या महत्व है जब आप सत्संग में आते हैं तो आपका और भगवान का मिलन होता है आप दुनिया की चिंताओं को भूल कर केवल प्रसनता में होते हैं अब यहां पर सब बैठें कितनों को चिंता हो रही है कि भई घर कैसे चलेगा कल का काम कैसे होगा कोई चिंता कर रहे हैं सब हस रहे हैं बजन सुन रहे हैं ताली बजा रहे हैं और यही घर पर रहो काम कर कुछ ना कुछ दिमाग में चलता ही रहता है फोन आते ही रहते हैं तो कथा में जीव सांसारिक चिंताओं को भूल कर केवल प्रसनिता में होता है लेकिन ये भी इतना असान नहीं है जैसा कहा गया कैलाश परवत के जीव जन्तु सब छोड़ कर जाने लगे तो ये जीव जन्तु कौन है ये मोह माया रूपी जीव जन्तु है जो आपको भगवान से मिलने में रोक लगाते हैं सबसे पहला एहंकार जिसमें एहंकार होगा वो ठीक से ताली नहीं बजाएगा उधारण आप कई बार देखते होंगे बड़े-बड़े कथाओं में कई बार बड़े-बड़े लोग आते हैं जो बड़ी-बड़ी पदवी पर बैठते हैं बहुत धनपत्ती होते हैं या बड़ी पोस्ट पर हैं आते हैं शांती से बैठे रहते हैं चुप चापे ताली नहीं बजा रहे कुछ अब उसी व्यक्ति को अपने घर पर अपने पोते पोती के सामने उसको हसाने में ताली बजाने में शरम नहीं आती पर कथा में आकर ताली बजाने में बड़ी शरम आती और कोई जादा ही जबरदस्ती करें कि बई ताली बजाना तो बड़े ही तो यह क्या होता है एहंकार आपको एहंकार है आपको लगता है कि आप इतने साधारन नहीं है कि आप साधारन लोगों की तरह तालिया बजाएंगे तो एहंकार वो एहंकार आते ही आप भगवान से जुड़ नहीं पाते हैं दूसरा आलस्य जो बड़े आलसी होते हैं कथा में आकर ध्यान नहीं देते कथाओं में तो आलस्य यानि नींद बड़ी आते हैं तो आलत से और फिर कई बार हमारे आजू बाजू भी कई जीवजन तो बैठ विए जो खुद तो कथा सुनते नहीं दूसरे को भी नहीं सुनने दें हर थोड़ी देर में पानी प्योंगी इह सुपारी का शुपारी का कestyle यहां रहते हैं इंकुम जानते यह यहां रहते हैं यह पतली अरे सुनने तुर दो, बाद में बात करले ला तो ये कव आपको बाते करेंगे जो आप शान्त बैटे हूँ आप ताली बजा रहे हैं जोश में हैं तो वा आपको छेड़ते नहीं तो ताली आपको बघवान से जोड़ती हैं तो अगली बार किसी कथा सपसथंग में ताली बजाने को कहा जाए तो जूंजलाना नहीं और जोर से तालिया बजाना जाए तो इसलिए महादेव जी ने पहली ताली बजाए तो जितने कैलाश परवत पर जीव जन्तु थे, वो कैलाश परवत छोड़कर चले गई दूसरी ताली बजाते हैं तो महादेव जी का त्रिशूल कैलाश परवत की तीन बार परिक्रमा करकर आता है कि कोई छिपकर तो नहीं बैठा, क्योंकि अमर कता है तीसरी ताली बजाते हैं तो सुगंदित हवाएं बहने लगती है भक्ती में वातावरण हो जाता है अब महादेव जी कहते हैं कि मैं अब कथा सुनाना अरंब करने वाला लेकिन एक बात का ध्यान रखना क्या? ये देखिए, पारवती जी के माध्यम से आप सभी को समझाया जा रहा है कि ये कथा ध्यान से सुनना अगर आपका ध्यान इदरदर हुआ तो निद्रारानी आपको अपनी गोद में ले लेगी क्योंकि वो आती है इस कथा में वो भक्त की परिक्षा लेने आती है हर भक्त के पास आती है अगर भक्त अच्छे से कथा सुन रहे हैं तब तो चली जाएगी और थोड़ा भी ध्यान इदरदर हुआ तो एक दो जपकी तो लगेगी तो माधेव जी ने माता से कहा पर भी भुले बाबा कहते क्या पता कभी तो आप एक काम करिएगा बीच बीच में कहते रहिएगा हम स्वामी हम स्वामी माताँ को पता होगा कहानिय सुनाते ना वरत दित्या दिन तो बीच बीच में कोई होता है जो करते रहता है कहा जाता है करने को यह शुर्वात महादेव जी नहीं करी, कि पता रहा है सामने वाला सुन रहा है तो भोले बाबा ने कहा कि बीच बीच में कहते रहना स्वामी तो मुझे पता रहेगा कि आप जग रहेंगे माता ने का ठीक है कथा आरंब करते हैं आरंब करते ही उसी पेड़ पर एक सुवे का अंडा पड़ा हुआ था तो त्रिशूल को पता नहीं चला कि कोई जीवित जीव है तो वो तो परिक्रमा करकर आगया कथा आरंब होते ही इवाण्डा फूट जाता है उसमें से इक शूक बालक निकलता है कि तो महराजी वो शूक SARAH Btwी बैठे रथे कथा सुर रहा है कुछ diligent कथा सुन रहा है थोड़ी देर तो माता कथा सुंती है हूर सभा मी हूर सभा मी कह रही है थोड़ी देर सो जाती है अब भोले बाबा कथा कहते कहते नित्र बंद कर लिए उन्होंने कथा कहते जा रहे हैं अब यहां पर तोते का यह स्वभाव होता है कि वो कोई शब्द बार-बार सुन ले तो वो से दोहराने लगता है अब माता को वो इतनी देर से सुन रहा था हूं स्वामी हूं स्वामी कहते हुए अब माता के सोने के बाद माता तो चुप हो गई वो शूख बालक कह रहा है हूं स्वामी हूं स्वामी अब यह देखे भक्ति की चरम सीमा है भोले बाबा को शूख बालक की आवाज पार्वति माता की आवाज बस उनके कान में आवाज पढ़नी चाहिए हुँ इस वागी वो भक्ती में ली रहे हैं अन्त में बस कथा समाप्त होने वाली हैं नेत्र खोलते हैं देवी आपने क्या समझा देवी तो नीन में भोले बाबा उठाते हैं माता ने कहां मुझसे गल्ती हो गई आप फिर से कहिए मैं अब नहीं सोंगी भोले बाबा ने का वो तो ठीक है पर अगर आप सो रही थी इतनी देर से हुँ स्वामी हुँ स्वामी कौन कह रहा था इधर उदर देखते हैं तो शूख बालक पर नजर पढ़ती है अब आगे आगे वो शूख बालक भाग रहे प चोरी से कता सुनिये इसने तीन लोग चौदा भुवन वो घूम लेता है कोई साहता ने करें महादेवजी से कौन बैर लें तब शूख बालक ने सोचा कि जब दैत्तियों से संकट हो तो देवताओं के पास जाओ और जब देवता से ही संकट हो तो इसके पास जाओ तो ब् तब शूख बालक ने सोचा अब ब्रह्मन देवता के पास जाते हैं तो वो पृत्वी पर आता है और फिट भी पर वेदाव्याजी महाराज की घर पर पहुचकर उनकी धरम पत्नी वो उबासी लेने के लिए मुख खोलती है तो छोटा सा रूप लेकर उनके मुख के द्व वेदाव जीने कहा पहली बार तो दर्शन दिए अभी इस रूप में के ऐसी क्या गलती हो गई मुझसे भे बावने का आप से नहीं हुई है आपकी घर पर एक चोर मेरे यहां से चोरी करकर भागा है कि वेदाव्याजी नेका चोरीग जोत जोत एश याजाने कर झासा है वेदव्याजी कहते हैं नहीं नहीं मेरा आर्थ है आप तो बिना मांगे दे लेते हैं और आप तो अपने घर पर ऐसी कोई वस्तू रखते नहीं है अब भांग धतूरा चुराया हो तो खाने की वस्तू के लिए तिना क्रूत भूले बाबा कहते है अरे उसने मेरी अमर कथा चोड़ी से सुनी है मैं उसे म्रक्तिव दंड दे कर रहा हूं कि वेदव्याजी ने का सई नाम है आपका भूले भंडारी भूले बाबा ने का ऐसा क्यों क्योंकि अगर उसने अमर कथा सुन ली तो तो अमर हो गया आप उसे मारी नहीं सकते और अगर आप मान दीजिए अमकाल है आप उसे मार दे तो आपकी अमर कथा जूटी हो गई है इसलिए कहते हैं क्रोध नहीं करना चलिए क्रोध में भगवान के सोचने समझने की शक्ति चली गई वो भूल गई कि उसने अमर कथा सुनी है अमर कथा विप्ति को अमर कर देती है संसकार संसकार The Channel of India हमारी संस्कृति हमारी विरासर